आज हम बात करने वाले हैं पोस्ट ऑफिस की FixedDeposit Scheme के बारे में और जानेंगे कि अगर आप पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में दस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये, एक लाख रुपये, तीन लाख रुपये या पाँच लाख रुपये जमा करते हैं तो आपको कितना मिलेगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संकेत, आपका अपना फाइनेंशियल एडवाइज़र। मैं लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस और म्यूचुअल फंड्स में अपनी एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड करता हूं। अगर आपका कोई भी इन्वेस्टमेंट रिलेटेड क्वेश्चन है या आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आप सबको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल बटन को भी दबा दीजिए। मैं आपके लिए इन्वेस्टमेंट रिलेटेड वीडियोस लाता रहूँगा। ये हैं अरविंद जी, ये भी आप ही की तरह एक इन्वेस्टर हैं और मेरी वीडियोस देखते रहते हैं। अभी एक दिन मेरी इनसे बात हो रही थी तो अरविंद जी मुझसे कहने लगे, संकेत जी मैं पोस्ट ऑफिस की FixedDeposit Scheme के बारे में जानना चाहता हूँ और इसको लेके मेरे कुछ सवाल हैं, कुछ क्वेश्चन हैं जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। मैंने कहा अरविंद जी बिल्कुल पूछिए, बताइए क्या जानना चाहते हैं पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम के बारे में। तो अरविंद जी पूछते हैं, संकेत जी सबसे पहले आप मुझे ये बताइए पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम क्या है और ये कैसे काम करती है। तब मैंने अरविंद जी को बोला कि अरविंद जी, पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में आपको एक इकट्ठा पैसा जमा करना होता है कुछ समय के लिए। उसके बाद आपको हर साल, जिसको हम सालाना बोलते हैं, सालाना इंटरेस्ट इनकम मिलनी शुरू हो जाती है। जितने साल के लिए आपने FD करी है पोस्ट ऑफिस में, उतने साल तक आपको यह सालाना इंटरेस्ट इनकम मिलती रहेगी। अगर आपने पाँच साल के लिए FD करी है तो आपको पाँच बार ये सालाना इंटरेस्ट इनकम मिलेगा। और जब आपका टेन्योर पूरा हो जाएगा तब आपकी जो जमा राशि है, जो आपने FD में जमा किया था, वो अमाउंट आपको वापस मिल जाएगा। उसके बाद अरविंद जी पूछते हैं कि संकेत जी क्या मैं अपने बच्चों के नाम से पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में अकाउंट ओपन कर सकता हूँ? तब मैंने उनको बताया, देखिए अरविंद जी, पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में कोई भी एज लिमिट नहीं होती, आप किसी भी एज के व्यक्ति के नाम से अकाउंट ओपन कर सकते हैं और निवेश कर सकते हैं। अगर आपके बच्चों की एज दस साल से कम है तो अकाउंट ओपन करते हुए वहाँ पे गार्जियन का नाम पूछा जाता है, तो वहाँ पे पेरेंट्स का नाम आता है। गार्जियन के जो चेक लिस्ट होती है या कॉलम होता है, वहाँ पे पेरेंट्स का नाम आ, आ जाता है। और अगर बच्चों की एज दस साल से ज़्यादा है तो आप डायरेक्टली उनके नाम से अकाउंट ओपन कर सकते हैं, वहाँ पे गार्जियन का नाम भी लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। उसके बाद अरविंद जी पूछते हैं कि संकेत जी अच्छा आप ये बताइए कि मुझे कितना अमाउंट पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में निवेश करना चाहिए, डालना चाहिए। तब मैंने उनको बताया, देखिए अरविंद जी ये सब डिपेंड करता है आपके पॉकेट पे, फिनेंशियल गोल पे और रिस्क प्रोफाइल पे। पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में आप कम से कम हज़ार रुपये की FD कर सकते हैं और मैक्सिमम की कोई भी लिमिट नहीं है। आप हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये, एक लाख रुपये, पाँच लाख रुपये, दस लाख रुपये या उससे ज़्यादा अमाउंट की भी FD कर सकते हैं, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है।
आप जितनी चाहें उतनी FD कर सकते हैं, एक FD, दो FD, पाँच FD, दस FD. नंबर ऑफ एफडीज़ की कोई भी लिमिट नहीं है। आप अलग अलग फाइनेंशियल गोल के हिसाब से अलग अलग एफडीज़ कर सकते हैं। आप छोटी छोटी एफडीज़ भी कर सकते हैं, बड़ी बड़ी एफडीज़ भी कर सकते हैं। उसके बाद अरविंद जी पूछते हैं कि संकेत जी, पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में कितने साल के लिए FD करनी होती है, क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। तब मैंने उनको बताया यहाँ पे चार ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। आप एक साल के लिए भी FD कर सकते हैं, दो साल के लिए भी FD कर सकते हैं, तीन साल के लिए और पाँच साल के लिए भी FD कर सकते हैं। कितने साल के लिए करना चाहिए वो डिपेंड करता है आपके फाइनेंशियल गोल्स पे। आपको अगर पैसा जल्दी चाहिए तो आप एक साल या दो साल के लिए FD कर सकते हैं। अगर आपको पैसा तीन या पाँच साल बाद चाहिए तो आप तीन और पाँच साल के हिसाब से भी FD कर सकते हैं। उसके बाद अरविंद जी पूछते हैं ये सब तो सही है, लेकिन मुझे इंटरेस्ट रेट कितना मिलेगा पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में। तब मैंने उनको बताया कि अगर आप एक साल, दो साल या तीन साल के लिए FD करते हैं पोस्ट ऑफिस में तो आपको इस समय 5.5% का इंटरेस्ट रेट मिल रहा है, और अगर आप पाँच साल के लिए FD करते हैं तो 6.70% का आपको इंटरेस्ट रेट मिल रहा है। उसके बाद अरविंद जी मुझसे पूछते हैं अगर मैं पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में निवेश करता हूँ, इन्वेस्ट करता हूँ, तो क्या मुझे कुछ टैक्स बेनिफिट मिलेगा, टैक्स में फ़ायदा मिलेगा। तब मैंने उनको बताया कि अगर आप पाँच साल के लिए पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में निवेश करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, तो आपको एट्टी सी में फ़ायदा मिलेगा। अगर आप एक साल, दो साल या तीन साल के लिए FD करते हैं तो आपको एट्टी सी में फ़ायदा नहीं मिलेगा। उसके बाद आप चाहे कितने भी साल के लिए FD करें, एक साल, दो साल, तीन साल या पाँच साल के लिए, आपकी जो इंटरेस्ट इनकम होगी वो फुली टैक्सेबल होगी। हालांकि जो भी डिपॉजिट अमाउंट है जो आपको मैच्योरिटी पे वापस मिल जाता है उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। उसके बाद अरविंद जी मुझसे पूछते हैं ये सब तो सही है, लेकिन मुझे इसमें कितनी इंटरेस्ट इनकम मिल सकती है और क्या मैच्योरिटी अमाउंट मुझे मिलेगा पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में, थोड़ा सा इसके बारे में बताइए। तब मैंने उनके सामने एक ये चार्ट समझ लिया, टेबल समझ लीजिए, ये रखा था उनके सामने, यही समझाया था मैंने उनको भी। तो अगर मैंने उनको बोला कि अगर आप दस हज़ार रुपये की FD करते हैं एक साल के लिए, इस समय इंटरेस्ट रेट है 5.5% का, तो आपको जो सालाना इंटरेस्ट मिलेगा वो हो जाता है पाँच सौ साठ रुपये का। और टोटल रिटर्न की बात करें तो दस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये आपको मिलेगा, जिसमें दस हज़ार रुपये आपकी जमा राशि है और पाँच सौ साठ रुपये आपका इंटरेस्ट इनकम है। वहीं अगर आप पचास हज़ार रुपये की FD करते हैं एक साल के लिए तो आपको जो सालाना इंटरेस्ट मिलेगा, इनकम मिलेगी, वो हो जाती है अट्ठाईस सौ रुपये की, और टोटल रिटर्न मिलेगा आपको बावन हज़ार आठ सौ सात, आठ सौ रुपये का, जिसमें पचास हज़ार रुपये आपके जो डिपॉजिट अमाउंट है वो है और अट्ठाईस सौ रुपये का आपका इंटरेस्ट इनकम है। ऐसी अगर आप एक लाख रुपए की FD करते हैं एक साल के लिए तो आपको छप्पन सौ रुपये का इंटरेस्ट इनकम मिलेगा सालाना, और मैं टोटल रिटर्न की बात करें तो आपको एक लाख पाँच हज़ार छः सौ चौदह रुपये मिलेंगे। वहीं अगर आप तीन लाख रुपए की FD करते हैं एक साल के लिए तो 5.5% के हिसाब से आपको सोलह हज़ार आठ सौ पचास रुपये का सालाना इंटरेस्ट इनकम मिलेगा और टोटल रिटर्न की बात करें तो आपको तीन लाख सोलह हज़ार आठ सौ पचास रुपये मिलेंगे। वहीं अगर आप पाँच लाख रुपए की FD करते हैं एक साल के लिए तो आपको सालाना इंटरेस्ट इनकम मिलेगी अट्ठाईस हज़ार रुपये की और टोटल रिटर्न आपको मिलेगा पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये का। उसके बाद मैंने उनके सामने दो साल की टेबल रखी है। अगर आप दस दस हज़ार रुपये की FD करते हैं दो साल के लिए तो आपको जो सालाना इंटरेस्ट सेम ही रहेगा यहाँ पे पाँच सौ साठ रुपये और टोटल इंटरेस्ट की बात करूँ तो दो सालों में ग्यारह सौ रुपये के आसपास मिलेगा और टोटल रिटर्न की बात करूँ तो ग्यारह हज़ार एक सौ बाईस रुपये मिलेंगे। वहीं अगर पचास हज़ार रुपये की FD करते हैं दो साल के लिए तो टोटल इंटरेस्ट आपको मिलेगा छप्पन सौ रुपये का और टोटल रिटर्न आपको मिलेगा पचपन हज़ार छः सौ चौदह रुपये का, जिसमें पचास हज़ार रुपये का आपका डिपॉजिट अमाउंट है और टोटल इंटरेस्ट है आपकी छप्पन सौ रुपये की। अगर आप एक लाख रुपए की FD करते हैं दो साल के लिए तो टोटल इंटरेस्ट आपको मिलेगा दो सालों में ग्यारह हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये का। और टोटल रिटर्न की बात करें तो यहाँ पे आपको एक लाख ग्यारह हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये मिलेंगे, जिसमें एक लाख आपका डिपॉजिट अमाउंट है और ग्यारह हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये आपका टोटल इंटरेस्ट है। तीन लाख रुपए की FD करते हैं दो साल के लिए तो आपको टोटल इंटरेस्ट मिलेगा तैंतीस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये का और टोटल रिटर्न की बात करें तो तीन लाख तैंतीस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये मिलेंगे। अगर आप पाँच लाख रुपए की FD करते हैं दो साल के लिए तो आपको टोटल इंटरेस्ट मिलेगा छप्पन हज़ार एक सौ चवालीस रुपये का और टोटल रिटर्न आपको मिलेगा पाँच लाख छप्पन हज़ार एक सौ चवालीस रुपये का। उसके बाद मैंने उनके सामने तीन साल की टेबल रखी, इसमें अगर वो दस हज़ार रुपये की FD करते हैं तीन साल के लिए तो आपको टोटल इंटरेस्ट मिलेगा तीन सालों में सोलह सोलह सौ रुपये का और टोटल रिटर्न आपको मिलेगा ग्यारह हज़ार छः छः सौ रुपये का, छः सौ अस्सी रुपये का। पचास हज़ार अगर आप पचास हज़ार रुपये की FD करते हैं तीन साल के लिए तो टोटल इंटरेस्ट मिलेगा एटी फोर हंड्रेड रुपीज़ का, टोटल रिटर्न मिलेगा अट्ठावन हज़ार चार सौ रुपये का। ऐसे अगर एक लाख रुपए की FD करते हैं तीन साल के लिए तो टोटल इंटरेस्ट मिलेगा सोलह हज़ार आठ सौ तिरालीस रुपये का और टोटल रिटर्न मिलेगा एक लाख सोलह हज़ार आठ सौ तिरालीस रुपये। वहीं अगर तीन लाख रुपए की FD करते हैं तीन साल के लिए तो टोटल इंटरेस्ट मिलेगा पचास हज़ार पाँच सौ तीस रुपये का और टोटल रिटर्न मिलेगा तीन लाख पचास हज़ार पाँच सौ तीस रुपये का। अगर पाँच लाख रुपए की FD करते हैं तीन साल के लिए तो टोटल रिटर्न मिलेगा चौरासी हज़ार दो सौ रुपये का और टोटल रिटर्न मिलेगा पाँच लाख चौरासी हज़ार दो सौ रुपये का। उसके उसके बाद मैंने पाँच साल की उनके सामने ये टेबल रखी, ये चार्ट है, इसमें दस हज़ार रुपये की FD करते हैं पाँच साल के लिए तो टोटल इंटरेस्ट मिलेगा चौंतीस सौ रुपये का और टोटल रिटर्न मिलेगा तेरह हज़ार चार सौ रुपये का। वहीं अगर पचास हज़ार रुपये की FD करते हैं पाँच साल के लिए तो टोटल रिटर्न मिलेगा सत्रह हज़ार सौ रुपये का और टोटल रिटर्न मिलेगा सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़, लगभग सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का।
और अगर आप एक लाख रुपए की FD करते हैं पाँच साल के लिए तो टोटल इंटरेस्ट मिलेगा लगभग चौंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये का, तीन सौ पचास रुपये का, और टोटल रिटर्न मिलेगा एक लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये का। वहीं अगर तीन लाख रुपए की FD करते हैं पाँच साल के लिए तो टोटल इंटरेस्ट मिलेगा एक लाख तीन हज़ार रुपये का और टोटल रिटर्न मिलेगा चार लाख तीन हज़ार रुपये का, जिसमें तीन लाख रुपये का डिपॉजिट अमाउंट है और एक लाख तीन हज़ार रुपये का इंटरेस्ट अमाउंट है, टोटल इंटरेस्ट अमाउंट। वहीं अगर पाँच लाख रुपये की FD करते हैं पाँच साल के लिए तो हर साल आपको चौंतीस हज़ार तीन सौ इक्यावन रुपये मिलेंगे, तीन सौ पचास रुपये मिलेंगे। और टोटल इंटरेस्ट की बात करें पाँच सालों में आपको one lakh seventy one thousand seven fifty rupees मिलेंगे। और टोटल रिटर्न की बात करें जिसमें डिपॉजिट अमाउंट और टोटल इंटरेस्ट है वो है छः six lakh seventy one thousand seven fifty five rupees. उसके बाद अरविंद जी मुझसे एक सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पूछते हैं कि संकेत जी आपने ये सब तो मुझे बता दिया कि मुझे सालाना कितना इंटरेस्ट इनकम मिलेगा और टोटल बेनिफिट कितना मिलेगा, लेकिन ये बताइए कि क्या मुझे पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में निवेश करना चाहिए, इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या ये मेरे लिए सही है पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम में? तब मैंने उनको बताया, देखिए अरविंद जी, पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम उन लोगों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है या अच्छी होती है जो कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते और जिनको गारंटेड रिटर्न चाहिए। हालांकि हर इंसान, हर कोई इंसान रिस्क नहीं लेना चाहता, हर इंसान रिस्क नहीं लेना चाहता और उसको गारंटेड रिटर्न चाहिए। लेकिन अगर आप कोई भी रिस्क नहीं लेंगे और रिटर्न भी गारंटेड आप चाहते हैं तो आपको जो रिटर्न है वो बहुत कम मिलता है। और अगर आप अच्छा रिटर्न चाहते हैं तो आप इक्विटी म्यूचुअल फंड्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, उसमें आपको अच्छा रिटर्न मिल जाता है और अच्छी वेल्थ क्रिएशन हो जाती है इक्विटी म्यूचुअल फंड में। और अगर आप कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते, गारंटेड रिटर्न चाहते हैं तो पोस्ट ऑफिस की FD स्कीम भी एक अच्छा ऑप्शन है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो please like, comment and share कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल बटन को भी दबा दीजिए। मैं आपके लिए इन्वेस्टमेंट रिलेटेड वीडियोस लाता रहूँगा। Thank you so much, have a nice day, bye bye.